हेलो दोस्तों, नमस्कार। आठवीं, दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। सरकार ने तिरानवे हज़ार स्टूडेंट्स को फ्री में टैबलेट देने की तैयारी कर ली है और जल्दी सरकार है वो टैबलेट खरीदने भी वाली है। ये टैबलेट आपको कब तक मिलेंगे और टैबलेट मिलने का क्या प्रोसेस रहेगा, यानी कि आपको टैबलेट कैसे मिलेगा, उसी के बारे में आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि जो तिरानवे हज़ार स्टूडेंट हैं आठवीं, दसवीं और बारहवीं के, जिन्होंने पिचहत्तर प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, उन सभी को फ्री में टैबलेट मिलेगा और साथ में तीन साल की इंटरनेट कनेक्टिविटी भी मिलने वाली है। और शिक्षा विभाग के अनुसार टैबलेट को दो चरणों में वितरित किया जाएगा। सबसे पहले 2019, 20 और 21 के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए पैंसठ हज़ार टैबलेट खरीदे जाएंगे, यानी कि सरकार खुद ही टैबलेट खरीद के उनको वितरण करेगी। और बाकी जो 2022 के अंदर जिन विद्यार्थियों ने अच्छे नंबर प्राप्त किए, यानी कि जो पिचहत्तर प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त करेगा, उन सभी को एक कूपन दे दिया जाएगा। उस कूपन के माध्यम से स्टूडेंट को खुद को जो टैबलेट का कंपनी का स्टोर है वहाँ पे जाके वो खुद भी खरीद सकता है। और अगर वो अच्छा टैबलेट खरीदना चाहता है तो आपके यानी कि खुद के पास से पैसे लगा के भी वो अच्छा टैबलेट खरीद सकता है। और पिछले ये दो तीन सालों से योजना बंद थी, लेकिन गहलोत सरकार ने इस योजना को दोबारा से स्टार्ट किया है। और पहले लैपटॉप मिलते थे, लेकिन टैबलेट मिलने का कारण ये है कि टैबलेट बच्चों को लिए सुविधाजनक है और इसे बैग में रख सकते हैं। और टैबलेट के अंदर इंटरनेट कनेक्शन होता है, यानी कि टैबलेट के अंदर सिम कार्ड लग जाता है और लैपटॉप के अंदर सिम कार्ड नहीं लगता है। इस कारण से लैपटॉप की जगह अब टैबलेट दिए जा रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।